कौमें अपने माजी को नहीं भूलती और उन्हें यादगार बनाती है जिस तरह मंटो पार्थ को यादगार का नाम दिया गया मिनारे पाकिस्तान बनाया गया और आज भी पाकिस्तानी मिनारे पाकिस्तान देखकर अपने माजी से जुर जाते हैं मुंसलिक हो जाते हैं पिल्कुल इसी तरह इसको भी बाबे पाकिस्तान का नाम दिया गया और इसे जादगार बनाने का फैसला किया गया और ज्याउलहक को बाकाइदा ब्रीफिंग दीगी वाबे पाकिस्तान के नाम से वॉल्टन में क Wamheavy यादगार तामीर करने का सबसे पहला ख्याल गवर्नर पंजाब जन्रल खुलाम जिलानी खान को आया उन्होंने इस मनसूबे के बारे में जनरल मुहम्मद जयालख को ब्रीफ किया जिन्होंने इस मनसूबे की तामीर में गहरी दिल्चस्पी का इसार करते हुए हुक्म दिया कि यहां एक ऐसी यादगार और कौमी पाक तामीर किया जाए जो आला तामीराती रिवायात का अमीन भी हो इस मनसुबे के लिए आर्मी जमीन मुहिया करेगी क्योंकि यह जमीन आर्मी यूनिट के जेरे खब्जा थी और यहां वाय स्काउट की तामीरात भी मौजूद थी हमें सो बहुत खुशी थी कि यह यह एक निशान बन जाएगा पाकिस्तान का कि वही वह महज़रों के पहले एद यहां आए यहां से फिर जाना बेजाएगा तो यह तो बड़ी खुशी की बात थी यही जगा क्यों मुन्तखिब की गई इसलिए कि यहां पे बरे सगीर में बहुत बड़ा एहम स्काउट्स का हेड़कौर्टर था यहां पर और जो स्काउट्स की तहरीक का बानी था उसने इस जगा को विजट भी किया था चाहिए पावल उसका नाम है तो स्काउट्स के मदद करते हैं और वालन्टियर होते हैं रजाकार होते हैं तो वो एक थोड़ी सी बुनियाद बनी इतने बड़े चैलिंज को कबूल करने के लिए फिर 1991 में पंजाब के वजिरियाला घुलाम है दरवाई मरहूम ने इसका बीड़ा उठाया एक इदारा नैशनल मेमोरियल रिजिस्टर्ट करवाया और उसके तहत नैशनल मेमोरियल कांसल बनाई जिसमें मुमतास कौमी अकाबरीन शामिल थे सियाल हक हुकूमत में इस मनसूबे की मनजूरी दी और उसके बाद आर्किटेक्ट्स के माबेन मुकाबला करवाया गया तमाम सूबों की शराकत से यादगार तामिराती अखराजात के लिए 14 क्रोड का अब्तदाई फंड जमा किया गया यादगार के डिजाइन के लिए कौमी मकाबले का इश्तिहार अखबार में चपफा दिया गया मकाबले में मुलक भर से 23 डिजाइन मौसुल हुए और आर्किटेक्ट अमजद मुक्तार चुहान का डिजाइन और मास्टर प्लैन अफ़ल करार पाया आपका डिजाइन मुल्टखिब होने पर मुबारिक बात पेश करता हूँ ये पूरा पज़र्ट एक बहुत बड़े बाग की शकल में और इसके मरकज में एक हश्त पहलू तखता होगा तखते के किनारे पर खैमा नुमा कुछ साहिबान बनाए गए जो लोगों के उटने बैटने के काम आएंगे जबके इन खैमों के यहां पे का वजूद यहां पे लोगों का आना जमा होना कुर्बानिया देना उसके मकसद उसके जवाज की अलामत इसका मरकजी हिस्सा है जो एक तरकीब है एक कॉंपोजीशन है आर्चिस की इस्लामिक आर्चिस की जो अपनी चारों साइडों पर खताती में मौनिमेंट की थीम यह है कि एक खैमों की बस्ती थी जो कलमे की पुकार पर यहां पे काइम हुई और उसका मरकज और उसका मकसद ला इलाह इलूल्ला था यह 1991 में एक डिजाइन का मकाबला हुआ था बाप पाकिस्तान के सिल्सले में वो मैंने विन किया था डिजाइन मनतखब करने वाली कमेटी में कई आर्किटेक्ट, आला अफसरान और बहुत से दानिश्वरों के नाम शामिल थे जैसे जस्टिस रेटाइड जावेद अकबाल मजीद निजामी मरहूम मुनीर अदीन चुगताई प्रोफेसर मुनवर मिर्जा डॉक्टर सफदर महमूद जबके मिनार पाकिस्तान मनसूबे के प्रोजेक्ट डारेक्टर मशूर मुसनिफ मुखतार मसूद इस कमेटी के पहले 27 फर्मों में से सिर्फ साथ साथ फर्मे मुनख़ब हुए पिर साथ को कहा गया कि आप इसको मजीद बेहतर बनाएं तो फिर साथ में से फिर एक डिजाइन का मुनख़ब की एक मुनख़ब हुए इसी मुनख़ब शुदा डिजाइन और मास्टर प्लैन की वजरियाजम नवाज शरीफ ने मन्जूरी दी और नेशनल मेमोरियल कौंसल ने ताइद की इसका डिजाइन कोई एक शक्स या दो चार अफराद ने फाइनल नहीं किया एक बहुत भारी कमेटी थी और उसमेंस अक्सर लोग अब फौत हो चुके हैं और बड़े बड़े कैलिबर के बड़े बड़े मुकाम के लोग थे उसमें और एक तरह के लोग नहीं थे कि सारे सियासदान हो जाएं या सारे ही अधीब हो जाएं इंजीनियर, आर्किटेक्ट, अदीब, सहाफी, तारीखदान, शायर, बिरोकरेट्स इन तमाम लोगों की एक नैशनल नमाइंदगी थी 1991 की इस नैशनल मेमोरियल कांसल में जरा देखिए कैसे कैसे बड़े नाम शामिल थे मिया मुम्ताज मुहम्द दोलताना, खाजा मुहम्द सब्दर, चौदरी मुहम्द हुसें चठा, महमूद ए हारून, मौलना अब्दलसत्तार न्याजी, खाजा खेरुद्दीन, मजीद निजामी, सरदार अब्दलकयूम, जस्टिस जावेद इकबाल, डॉक्टर जिया उल मौलना मुहम्द इसमाईल जबी, मगदूम सज्जाद हुसें, जैन नुरानी, जाम मुहम्द यूसफ, जस्टिस जक्यूद्दीन, काजी अब्दलहमीद, आबिद इकबाल, एहम्द खान, खुदा मुहम्द खान, हसने इशेख, सरदार अस्मान, जोगिजई, मुहम्द अ मिया नवाज शरीफ जो कि उस वक्त के वजिर आजम थे, उन्होंने इसका संगे बुनियाद रखा, और यहां पर बहुत बड़ा जलसा भी किया 14 अगस्त 1990 को मिया नवाज शरीफ ने वाल्टन पर बाबे पाकिस्तान कम्प्लेक्स का ना सिर्फ संगे बुनियाद रखा, बलके एक जलसा आम भी मुनाकिद किया वहां गुलाम है दरवाई मरहूम और पूरी मुस्लिम लीगी कियादत की मौजूदगी में महाजर शहीरों की इजत्माई कबरों की जमीन पर खड़े होकर बाबे पाकिस्तान की फौरी तामीर का एलान किया तो उनको आजादी जो है कि इन बुजर्गों की इन खिद्मात और खुर्बानियों के नतीजे में हासर हुई 45 वां यौम आजादी पूरी कौम ने इंतहाई जोश औ जजबे से मनाया वजीर आजम जनाब मुहम्मद नवाज शरीफ ने कल बाबे पाकिस्तान का संगे बुनियात रखा वो शहीदान ने वतन जिन्हों ने पाकिस्तान के लिए अपना खून दिया अपनी जानों का नजराना पेश किया आज इस जगापर उनकी यादगार में बाबे पाकिस्तान तामीर किया जा रहा है मगर एलान महद एलान ही रहा वो आये बलते नौाब ममदोर्ट रुसकत थे वो भी साथ थे और बड़ा यानि गौर्मेंट ने उसे बड़ी दिल्चस्पी का इजार किया उससाफसे पे इसको पाय तकमील तक पहुँचना चाहिए था चारों सूबों से 1450 मिलियन रुपए तो 81 कर लिए गए लेकिन मनसूबा पाय तकमील तक ना पहुँचा चंद साल महतमाना खतो के दाबत में गुजर गए जनरल गुलाम जिलानी खान की रुखसती और जनरल जया उल्हक की शहादत के बाद ये मनसूबा कांगजों में दफन होकर रह गया इस मनसूबे को नई जिन्दगी देने वाले वज़ियाल पंजाब गुलाम हैदरवाई थे और उसके बाद ये इतने साल हो गए है कि गौर्मेंट ने तोजो देनी बंद कर दी ये नहीं ऐसा होना चाहिए था 1995 में वज़रियाजम की हैसित से नवाल शेरिफ ने इस मनसूबे में गहरी दिल्चस्पी का इजहार किया लेकिन ये मनसूबा तामिराती शकल इक्तियार ना कर सका लेकिन अब देखके अफसोस हो रहा है कि अभी तक कुछ नहीं इतनी वो बात नहीं हो रही जतने की होनी चाहिए थी प्रजेक्ट अनौस करने वाले इसको बिल्कुल भुला बैठे कई दफ़ा उनको एक्ज़दार मिला वो आजादी का सांस लेने के लिए यहां आए थी उन पाबंदियों के लिए नहीं आए थी जो इनसानियत को कमज़ोर करती है और मैं समझता हूं कि हम लोगों को इस बात का इसास करना चाहिए कि यह हमारा मुल्क है इसको हम लोटने नहीं आए इसको हम बनाने के लिए आए इसमें हमें अगर हम इस यादगार को नहीं बना सकते हम हजारों करोडों अर्बों रुपए खरच करके हकूमत वक्त को इस चीज़ का इसास दिलाना चाहते हैं कि आप दुनिया भर के काम करते हैं और आप उस जगा को याद नहीं रख सकते जहां आके मुसल्मान कौम ने पहला सजदा दिया था शुकराने का ये कहने के लिए कि हमें एक आज़ाद मर्व बसी है 1992 में इस अज़ीम मनसूबे का संगे बुनियाद रखा गया और 2005 तक किसी हुकूमत ने इस पर तवज्जो ना दी और ये मनसूबा हकूमतों की अदम तवज्जो ही का शिकार रहा बिलाफिर 15 साल की ताफिर के बाद इस कौमी मनसूबे को सर्द खाने से निकाला गया जनरल परवेज मुश्रफ को 2005 में जबिसाहम तरी मनसूबे के बारे में बरीफ किया गया तो उन्होंने चौदरी परवेज जिलाही को नसर्फ मनसूबे की फौरी तामीर शुरू करने का हुक्म दिया बलके आर्मी से मतलुबा अराजी लेकर हकूमत पंजाब के सुपूर्द करने के इलावा 244 मिलियन रुपे के फंड्स भी मुख्तस कर दिये बाबे पाकस्तान हमारी इनी कैफियाद की इलामत होगा इस मनसूबे के आर्किटेक्ट अमजद मुख्तार को भी सिराज तहसीन पेश करना चाहूंगा क्योंकि उसमें ये बहुत खुचूरत एक मनसूबा जिसका डिजाइन है ये बहुत खुचूरत है और इसको मैं समझता हूँ कि ये अमजद मुख्तार साथ बैठे में क्योंकि ये डिजाइन बहुत ही खुचूरत है और मुझे यकीन है कि जब ये बनेगा तो ये एक हमें फखर देगा जब ये बेसरीन खुचूरत मॉनुमेंट ये यादज़ियम होगा अब्रिक्शूरी होगी तो ये एक फूरीम होगा आर्च गैलरी होगी तो ये एक सिर्फ मॉनिमट नई है ये एक पूरा सिलसला होगा यहाँ 2006 में ये मनसूबा आर्मी के हवाले किया गया सादर जनरल प्रवेद मुश्रफ ने जौम आजादी के मौके पर जानी 14 अगस्त को इस मुनसूबे का संगे बुनियाद रखा और प्रोजेक्ट को 30 माह में मुकमल करने का शेडूल बनाया यहां काईद आजम ने लाखों महाजर जब आए थे पाकिस्तान हिंदुस्तान से आए थे उनको एड्रेक्ट किया था और वहाँ इमोशनल हुए थे फौजी जमीन थी वो खाली करवाई गया हकूमत पंजाब ने फंड्स की जमदारी उठाई और फौरी तामीर के लिए मनसुबा फौज के हवाले कर दिया डिजाइन मकाबले में अवल आने वाले आर्किटेक्ट अमजद मुक्तार चुहान को ही मनसुबे का आर्किटेक्ट कंसल्टेंट मुकरर किया गया यून 2006 में फौज के जिरे इतमाम पहली मरतबा तामीर का आगास हुआ हकूमत पंजाब फौज को फंड्स रहम करती रही और काम मसलसल जारी रहा फिर 2006 में जाके इसकी तामीर का अमलन आगास हुआ उस सब जर्नम शर्फ साब की हकूमत थी बहुत जर्शोर से तामीर जारी रही फौजी जमीन थी वो खाली कराई गई फौज की बड़ी मेरबानी कि उन्होंने इस प्रजेक्ट ली जमीन खाली की और वो एक बहुत बड़ा मरला था और आर्मी ने इस पर पचास से साथ फिसद काम मुकमल किया इस प्रोजेक्ट का तामिराती काम का आगास नवंबर 2006 को हुआ और उसके बाद काफी जोरोशोर से काम जारी रहा जो 2011 तक जारी रहा और 2011 से ताहाल रुका हुआ है